Hey guys welcome back to our new video this is Mayank and you are watching me on my YouTube channel genuine Mayank so friends जैसा कि लास्ट टाइम हुआ था tes 46 के SSB में काफ़ी स्टूडेंट्स डॉक्यूमेंट्स की वजह से वापस कर दिया गया था SSB सेंटर पे। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स बताने वाला हूँ कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना है जिससे आपको SSB में कोई प्रॉब्लम ना हो। जैसा कि आप सबको पता है कि डॉक्यूमेंट्स यानी कि tes 47 का जो SSB का callup letter है वो कल रिलीज़ कर दिया गया था। अगर आपने टेलीग्राम चैनल पे नहीं जुड़े हैं तो आप जुड़ जाना, वहाँ पे मैंने कल ही इन्फॉर्म कर दिया था कि आपके SSB के callup letter रिलीज़ कर दिए गए हैं। सो आज के वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ 17 डॉक्यूमेंट्स के बारे में जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आपके callup letter में भी मेंशन है एंड जो पिछली बार जो काफ़ी स्टूडेंट वापस हुए थे उन सारे डॉक्यूमेंट्स को मैंने कवर किया है। तो इस वीडियो को एक रिक्वेस्ट है कि पूरा जरूर देखना, उसके बाद अगर कोई डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ लेना, मैं ज़रूर रिप्लाई देने की कोशिश करूँगा। अगर इसके अलावा कोई ज़्यादा आपकी क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, genuine Mayank यूज़र आईडी है, आप सर्च कर लेंगे या फिर लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ पर आप मुझे पर्सनल क्वेरी भी पूछ सकते हैं। अब बात करते हैं सीधे वीडियो को हम लोग करते हैं स्टार्ट, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स रिक्वेस्ट ये है कि पूरा वीडियो जरूर देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में मैं सारे 17 डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताने वाला हूँ, जिसके बाद कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। अगर फिर भी डाउट रहता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर आस्क कर लेना। सबसे पहले बात करते हैं, जो भी मैं इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, वो सारे सारे आपको क्या करना है, ओरिजिनल तो लेके ही जाना है, उसके साथ कम से कम दो कॉपी, दो फोटो कॉपी जरूर होनी चाहिए। कम से कम की बात कर रहा हूँ, आप ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूर ले सकते हैं। मैं सजेस्ट करता हूँ कि आप कम से कम 5 फोटो कॉपी ज़रूर लेके जाएँ सभी डॉक्यूमेंट्स की। कुछ चीज़ों की जैसे आधार कार्ड है, मार्कशीट वगैरह है, ये आप 10 फोटो कॉपी भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जितने भी डॉक्यूमेंट्स मैं यहाँ पे बताऊँगा आपको वहाँ पे ओरिजिनल लेना है एंड उसके साथ आपको 2 कॉपी मिनिमम लेनी है, मिनिमम। अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए, तो सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट्स आता है वो आपका आता है मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट, यानी कि आपका 10th की जो सर्टिफिकेट होता है। अब यहाँ पे होता है, अगर आपने सीबीएसई बोर्ड से लिया है तो वहाँ पे जो काफ़ी बोर्ड्स में होता है कि आपका जो मार्कशीट एंड सर्टिफिकेट अलग-अलग आता है, यूपी बोर्ड में एक साथ ही आ जाता है, तो ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो भी आपके पास है वो लेके जाना है। लेकिन यहाँ पे पहला जो डॉक्यूमेंट्स आता है वो आता है आपका 10th की सर्टिफिकेट, सो ये आपको लेके जाना है ओरिजिनल विथ 2 फोटो कॉपीज़। इसके अलावा जो दूसरा डॉक्यूमेंट्स आता है वो आता है आपका मार्कशीट, यानी कि 10th की जो मार्कशीट है उसकी भी ओरिजिनल एंड जो 2 फोटो कॉपी है वो आपको लेके जाना है। इसके अलावा आपका जो तीसरा डॉक्यूमेंट्स आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट 10+2 सर्टिफिकेट, यानी कि इंटरमीडिएट का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, पासिंग सर्टिफिकेट। के बाद जो चौथा डॉक्यूमेंट्स आता है वो है आपका यानी कि मार्कशीट 10+2 की, यानी इंटरमीडिएट की आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए ओरिजिनल विथ 2 फोटो कॉपीज़, ठीक है। अब हमारा जो नेक्स्ट आता है वो आता है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट वैलिड फोटो आइडेंटिटी। इसमें काफ़ी स्टूडेंट्स को कन्फ्यूज़न होता है एंड काफ़ी ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम भी होती है। सो, सबसे पहले बात करते हैं वैलिड फोटो आइडेंटिटी प्रूफ क्या होता है, जिसमें आपकी फ़ोटोग्राफ्स लगी हो और आइडेंटिटी हो। तो आइडेंटिटी मतलब जैसे आधार कार्ड हो सकता है, उसमें आपकी फ़ोटो होती है, पैन कार्ड हो सकता है, ये भी उसमें फ़ोटो होती है। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करता हूँ आप में से जिनके पास जो भी हो, लेकिन आपको कम से कम आधार कार्ड तो आपको सबको लेके जाना है। आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए और आधार कार्ड की कम से कम आपको दस फ़ोटो कॉपी करा लेना है, क्योंकि आपको पता है हर जगह आधार कार्ड की फ़ोटो कॉपी लगती है। तो आधार कार्ड की फ़ोटो कॉपी कम से कम दस करा लेना है आपको, ठीक है। सो दस फ़ोटो कॉपी आधार कार्ड की हो गई। इसके अलावा आपको पैन कार्ड भी ले जाना है, अगर आपके पास है तो पैन कार्ड ज़रूर ले लेना, क्योंकि आपके पास कोई भी वहाँ पे प्रॉब्लम ना हो, आपको वापस ना आना पड़े, इतनी दूर आप जाएंगे अगर आपको वापस कर दिया जाए तो अच्छा नहीं रहेगा, इस वजह से आपको पैन कार्ड भी ले जाना है। सो जो भी आपके पास, अगर मान लो दोनों भी नहीं है तो कोई भी आपके पास जो फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड है वो आपको लेके जाना है। पैन कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो गया, सबसे इंपॉर्टेंट है आधार कार्ड। आधार कार्ड हो तो सबसे मस्ट है, सो आधार कार्ड आपको ज़रूर ले जाना है। तो I think ये डाउट क्लियर हो गया होगा आपकी कौन सा फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड आपको लेके जाना है। इसके अलावा जो नेक्स्ट हमारा जो डॉक्यूमेंट्स आता है वो है आपका print out of online application, यानी कि जो ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका था आप वेबसाइट से अपनी जो मेल है उसको लॉगिन करके आप निकाल सकते हैं वहाँ से, एंड उस पर आपका जो रोल नंबर है वो आपका लिखा होना चाहिए। अगर आपका बाई चांस आपने नहीं लिखा, डाउनलोड किया हो, मैंने पहले वीडियो में बना के बताया था कि आप लोग डाउनलोड कर लें। अगर आपने नहीं किया था, पहले से चैनल से नहीं जुड़े थे, तो आप लोग उसमें निकाल के प्रिंट आउट निकाल के उस पर पेन से भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये मैंने पहले भी बताया था, लेकिन अगर आप उस वक्त निकाल लेते तो ज़्यादा बेटर होता। सो आप उसमें प्रिंट आउट आप निकाल लेना। सो ये हो गया ऑनलाइन एप्लीकेशन का। तो कम से कम दो प्रिंट आउट आप ज़रूर निकाल लेना, कम से कम दो बात कर रहा हूँ। जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं मिनिमम टू होने ही चाहिए, फोटो कॉपी ओरिजिनल के साथ, ओरिजिनल भी होने चाहिए। अब आता है नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट आता है आपका नो क्लेम सर्टिफिकेट।
सो अब क्वेश्चन ये आता है कि नो क्लेम सर्टिफिकेट मिलेगा कहाँ से आपको? तो आपका जो callup letter है उसको आप स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे, वहाँ पे आप देखेंगे एक अपेंडिक्स ए नाम का कॉलम होगा। तो अपेंडिक्स ए जो होगा उस पर आपको नो क्लेम सर्टिफिकेट है, उसमें डिटेल्स फिल करनी है। वो सारी डिटेल्स कैसे फिल करनी है वो सब मैं आपको बाद में चैनल के माध्यम से बता दूंगा एक अलग वीडियो में। फिलहाल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे कोई भी इन्फॉर्मेशन मिस ना हो। अभी इसके बाद आपको एक ड्रेस कोड के भी वीडियो मिल जाएगा कि कौन-कौन सी ड्रेस आपको लेके जानी है, क्या-क्या आपके पास रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, वो सारी चीज़ें अलग वीडियो में बताऊंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो आज के वीडियो में सिर्फ मैं डॉक्यूमेंट्स के बारे में बता रहा हूँ, लेकिन हाँ आगे आपको वीडियो मिल जाएंगे। अगर कोई डाउट आता है तो कॉमेंट बॉक्स में आस्क कर लेना। अब बात करते हैं जो अपेंडिक्स ए है, ये हो गया नो क्लेम सर्टिफिकेट। इसके अलावा बात करते हैं जो आठवां डॉक्यूमेंट्स है वो है आपका certificate not having duplicate profile. इसका मतलब क्या होता है कि जैसे कि बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं कि डबल बार रजिस्टर कर देते हैं आईडी पे, तो आपने जाहिर सी बात है किया नहीं होगा, लेकिन आपको ये फिल करना होगा। तो अपेंडिक्स बी आपका जो callup letter में ही दिया है, कहीं आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, अपेंडिक्स बी में ही आपको दिया है, उसमें सिर्फ आपको फिल करना है डिटेल्स। मैंने बताया वो सारी चीज़ें कैसे फिल करनी है वो मैं आपको बता दूंगा।
इसके अलावा जो नवा डॉक्यूमेंट्स आता है आपका original document submitted in college, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के मैंने डाउट देखे थे कमेंट बॉक्स में, अभी भी आस्क कर रहे थे कि अगर उनकी मार्कशीट वगैरह अगर हायर हायर स्टडीज़ के लिए आपने कॉलेज में सबमिट कर दी है, जो भी है कॉलेज से नहीं मिल पा रही हैं, तो आपको करना क्या है, एक अपेंडिक्स सी callup letter में दिया है उसको आप फिल करेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। एक रिक्वेस्ट और है आप लोगों से कि वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो को लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है कि हाँ आपको वीडियो अच्छा लग रहा है, सो प्लीज़ लाइक कर देना, एक रिक्वेस्ट है। अब बात करते हैं जो दसवां डॉक्यूमेंट्स है वो हमारा है सर्टिफिकेट ऑफ प्रीवियस कैंडिडेचर, यानी कि इससे पहले अगर आपने SSB दी है, किसी SSB अटेम्प्ट्स में आप सम्मिलित हुए हैं, तो उसकी डिटेल्स आपको वहाँ पे देनी होंगी और वो फॉर्मेट होगा आपका appendix D, call up letter में ही दिया है। बाइक बाकायदा किसी एक वीडियो में मैं आपको पूरा callup letter रीड करके बता दूंगा कौन-कौन सी चीज़ें हैं, क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं, ठीक है। तो अभी डॉक्यूमेंट्स आप सिर्फ देख लीजिए, आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर एक कॉपी में नोट कर सकते हैं, सारे डॉक्यूमेंट्स कोई भी मिस ना हो, ठीक है। अब इसके बाद बात करते हैं ग्यारह डॉक्यूमेंट्स जो है, जो इलेवेंथ नंबर का है वो है आपका अपेंडिक्स जी में आपको फॉर्मेट मिल जाएगा, अंडरटेकिंग सर्टिफिकेट है। अंडरटेकिंग सर्टिफिकेट का फॉर्मेट अपेंडिक्स जी में मिल जाएगा, उसको आप फिल कर लेंगे। ये हो गया हमारा ये डॉक्यूमेंट्स। नेक्स्ट जो हमारा डॉक्यूमेंट आता है वो है आपका copy of result JEE Mains 2021, यानी कि आपके पास जेईई मेंस 2021 का जो स्कोर कार्ड है, रिजल्ट है, उसका फ़ोटोकॉपी होनी चाहिए, कम से कम दो फ़ोटोकॉपी ज़रूर करा लेना। मैंने सबसे पहले ही वीडियो के स्टार्ट में बताया था कि जो भी डॉक्यूमेंट्स है सबकी मिनिमम टू फ़ोटोकॉपीज़ आपके पास होनी ही चाहिए। आप एक अच्छी सी फाइल खरीद लीजिए, उसमें सारे डॉक्यूमेंट्स को सेट कर लीजिए, आप रख लीजिए, अपनी अभी से अपनी तैयारी कर लीजिए। अब जो आता है हमारा नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट्स आता है वो आता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि undertaking declaration for correct details percentage in twelfth class PCM and JEE Mains, यानी कि आपने जो भी डिटेल्स उसमें फिल की है एप्लीकेशन फॉर्म में, आपने जो भी परसेंटेज फिल किया है पीसीएम में, जेईई मेंस में, तो क्या वो सही है? तो इसको कंफर्मेशन के लिए अपेंडिक्स ई, यानी कि अपेंडिक्स ई आपको callup letter में दिया हुआ है, तो आपको उसको फिल कर लेना। आप अपेंडिक्स ई को फिल करके इसको कंफर्म कर सकते हैं। ये हो गया हमारा ये भी डॉक्यूमेंट्स। नेक्स्ट जो हमारा डॉक्यूमेंट्स आता है जिसके रिगार्डिंग काफ़ी ज़्यादा डाउट भी मुझे देखने को मिले थे कमेंट बॉक्स में कि नेम वेरिएशन, यानी कि स्टूडेंट्स के नेम में, फादर्स के नेम में, मदर्स के नेम में, किसी के नेम में अगर थोड़ा सा भी वेरिएशन है कुछ भी, तो आपको एफिडेविट एक बनवा लेना है। सो एफिडेविट बनवा के आप नेम वेरिएशन को करेक्ट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपके पास। फिलहाल अगर आप बाद में ये प्रॉब्लम कब होगी, आप इस आफ्टर स्क्रीनिंग अगर आप स्क्रीन इन हो जाते हैं उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तब आपको प्रॉब्लम हो सकती है, उसके पहले आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सो ये भी डाउट आपका क्लियर हो गया होगा I think. इसके अलावा जो आता है फिफ्टीन नंबर का है वो है आपका no risk certificate. No risk certificate में आपको अपेंडिक्स एफ आपको callup letter में मिल जाएगा। अपेंडिक्स एफ को आप फिल करेंगे तो आपका नो रिस्क सर्टिफिकेट भी फिल हो जाएगा।
इसके अलावा जो नेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स आता है आपका सबसे इंपॉर्टेंट, अगर आप फर्स्ट टाइम SSB देने जा रहे हैं तो सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए यही है टीए, यानी कि टीए यानी कि ट्रैवलिंग अलाउंस। मैंने बताया था एक वीडियो में कि क्या होता है टीए, अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल से ज़रूर जुड़े रहना, सारे वीडियोज़ आप देखा करिए। अब बात करते हैं अपेंडिक्स एच में जो फॉर्मेट दिया है टीए का, आप उसको फिल करेंगे तो आपको जो ट्रैवलिंग अलाउंस वो आपको रिफंड मिल जाएगा। सो कैसे फिल करना है वो सारी चीज़ें मैं बाद में बता दूंगा। इसके अलावा जो हमारा नेक्स्ट एंड लास्ट डॉक्यूमेंट्स है वो है चेंज ऑफ एड्रेस। बहुत सारे स्टूडेंट्स का प्रॉब्लम ये रहती है कि उन्होंने पहले जहाँ से फॉर्म फिल किया था उन्होंने बाई चांस उनका एड्रेस चेंज हो गया है या फिर एड्रेस वो चेंज करना चाहते हैं, चेंज हो गया उनके डॉक्यूमेंट्स में। सो क्या करना है, उन्होंने अपेंडिक्स जे है callup letter में, सारी चीज़ों का सोल्यूशन आपके callup letter में ही है, तो callup letter को आप ज़रूर रीड कर लेना। तो अपेंडिक्स जे को आप फिल कर लेंगे। बाकी कोई भी इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन बाकी होगा तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। एंड एक वीडियो अलग से आ जाएगा आपके पास ड्रेस कोड का, कौन-कौन सी ड्रेस आपको लेके जानी है, कब और किस दिन पे कौन-कौन सी ड्रेस पहननी है, तो ये सारी चीज़ें आपको बता दूंगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। चैनल पे ना हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही रखते हैं, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।